देखो आज अपनी क्लास है टेक्निकली इस सेवेंथ क्लास लेकिन बीच में दो हमने खली रिकॉर्डिंग के लिए स्किप करी है मतलब किस दिन कोई दिन रिपीट हो रहा है एक दिन नाइट ड्राइविंग थी तो ज्यादा अची क्लिप नहीं आती तो मैंने रात का शूट में भी यही किया था कि जो स्पोर्ट खाली है उसके आगे वाली गाड़ी को ऐसे रेफरेंस लेते थे इसमें भी सेम काम करना है उतनी ही डिस्टेंस पर चलना है लगबग यहां से दो तिन फीट जो इधर गाड़ी खड़ी रहती है जैसे यह काईगर खड़ी है तो अब यहां बिफ्रेंस ले रोग दी उसमें भी अगहां यहीं करते थे कि एक टायर रेफरेंस ले लेते थे इसमें भी सेम काम करना है जयसे चैने नो बाक औग एक्समें लेफ्ट थिक है और चलती जाओ जब तक जब तक तुम्हारी गाड़ी के पीछे वाले व्यील्य उसी वी जर में देखते देखते दोनों में साइमल्टेनेसली अगर तुम्हें लगे ना कि उस गाड़ी की ज्यादा नजदीक जा रही है थोड़ा स्टेरिंग वापिस कर दो जरूरी निये कि तुमने जो एक बार शुरू में स्टेरिंग रोटेशन दे दी उसी में चली ही जाएगी जब मुझे लगेगा मेरी गाड़ी उसके लगवक बराबर यह गाड़ी ना वैसे टेड़ी खड़ी आइटम ठीक है तो हमें भी एक बार के लिए मैं टेड़ी लगा रहा हूं ठीक है क्योंकि मैं एकदम सीधी करूँगा तो उसके नजदीक चली जाई टेड़ी खड़ी ह उसके पैरलेल खड़ी करूंगा गाड़ी जब लगे दोनों काड़िया पैरलेल हो गई है यानि दोनों की बॉड़ी जेक दम ऐसे बराबर हैं तो रोग के स्ट्रेट पीछे और अपने कैमरा में देख लेना पीछे लग गई है ना करोगी अटेम्ट क्यों कि कैमरा किसले लगाते रिकोर्डिंग के निया है अरे नहीं उनको सित कैमरा दिख गया कि कैमरा लगा लगा रख़ा है सिंपल मिरर अपनी साफ सेट करना मैंने अपनी साफ से किये हुए थे पहले क्या करना बताना है पूरा लेट पर अगे जाओ तक हमारे पीछे वाले तुमको इतना स्पेस मिलेगा कभी पार्किंग जैसे मौल के पार्किंग में जाओगे तो इतना स्पेस नहीं होता है तो थोड़ा सा नजदी की चलते हैं उसके ठीक है एकदम चिपका के भी नहीं लेकिन ये वाला गैप ज्यादा मत लेना तरीका हमेश्चा सेम रहेगा तो थोड़ा से और हो गया है लेट लेलो पूरा थोड़ा से और है थोड़ा और है थोड़ा है थोड़ा और बस स्टोप अभी पूरा राइट सिंपल है पार्किंग काफी इट इस निट्स प्रेक्टिस अभी उस वाले मिरर में पहले देखना शुरू करना क्योंकि वो तुम्हारा उस गाड़ी के नस्दिक जाएगी अभी इधर तो चलो फो टाइम पिंग कुछ है नहीं परना दोनों में देखना है उसके पैरले लगाना वो आप चाए टेड़ी खड़ी है चाए सीधी खड़ी है उसके पैरले लगाना मिरर में दीख रहा है लग बग होरी है तो जब तुम्हें लगे कि आप पैरलेल हो चुकी है तो पूरा सीधा येस रिवर्स नव हो गई है एक काम करूँ उदर आई 20 खड़ी है उसके पास लगा वो थोड़ी सीधी भी खड़ी है चलो ये सीधी खड़ी है ये इतना गैप ठीक है ज्यादा नहीं थोड़ा और बस पूरा लेफ्ट तो एक काम करो फिर मैं बताता हूँ ऐसे करो वापिस ले न यहीं कहीं नहीं स्टेरिंग को मत खुमाना वापिस लो रिवर्स क्या हो आई चलो नहीं स्टेरिंग नहीं खुमाना है हाँ चलो थोड़ा पीछे अभी रोको रोको स्टेरिंग सीधा पूरा सीधा कर दो पूरा सीधा करो हाँ अब आगे बढ़ाओ ड्राइग मोड में लगा गे थोड़ा आगे लो आप पूरा लेफ्ट लेबो रोक के पूरा लेफ्ट चलो पूरा हाँ आगे की तरफ ड्राइव मोड में लगा हो है लगा हो है लगा हो है लगा हो है चलो चलो सई जा रही है चलो स्टॉप पूरा राइट ऐसे किया ना एक फिक्स्ट कोई तरीका नहीं है ठीक है चीजे चेंज होती रहती है अभी वहाँ पे स्पेस था इदर नह लजदीगा तुम देखना मुझे नहीं दिखेगा है ना चलो इधर भी देखती रहा ना कि रोको अब भी अगर तुम्हें लगे कि इस पेश ज्यादा आ रहा है मतरबाई 20 और इधर यह काफी गयाप है कि ठीक ठाक है खाफी है काफी है तो कैसे कवर करोगी से थोड़ा राइट फिर ठोड़ा लेफ्ट फिर थोड़ा पीछे थोड़ा से राइट मैं काओ वैसे नहीं अभी खुद से नहीं करना मैं काओ नहीं अभी वापिस नहीं चलो रोको लेफ्ट पूरा आगे चलो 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 रोक के अब पीछे रिवर्स रोक अरे स्टेरिंग राइट राइट करो स्टेरिंग बोलने दो उसे चलो अब गो देख लेगा गाड़िया इसे इधर नहीं टकराएगी देख लेगा पैरलेल कब हो रही है जब हो जाएं तो रोक के स्टेरिंग विल सीधा होगी जब मिरर से मिरर बराबर में आजए तो रोक लेना अगर वो गाड़ी ऑल्रेडी सही खड़ी है तो उसके मिरर के मिरर जब आपका बराबर आजए तो गाड़ी रोक लो ठीक है यह तरीका होता है तो इस परपेंडिकुलर पार्केंग इजी इजी पीजी